अगर आप किर्किट की सारी लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हो तो बस सब्सक्राइब करें किर्किट रूफएंस यूटूब चैनल को और प्रेस करें इस बेल के आईकॉन को लेटेस्ट अपडेट पाए सबसे पहले दोसा जम बात कने वाले हैं एशिया लेवन वसेस वर्ल्ड लेवन के टी ट्वंडे सेरीज के शेडियूल के बारे में चुकि आईसिसी ने ओफिशली एनॉंस कर दिया है चुकि एशिया लेवन में एशियन कंट्रीज पाटिस्पेट करेंगे जैसे के इंडिया, पाकिस्तान स्रीलंका, बंगलादेश और अफगानिस्तान और वर्ल्ड लेवन के टीम में इंग्लैंड, आस्ट्रेलिया, न्यूजिलैंड, वेस्ट इंडिस, सौथ अफ्रिका दोस्व इस वीडियो में बात करने वाले है वर्ल्ड लेवन के प्रेडिक्टेट प्लेइंग लेवन, और साथ यसाथ आपको बताएंगे वर्ल्ड लेवन कोन सी कंट्रे होस्ट करेगी, और इसमें टोटल कितने मैचेस खेला जाएगा, और सारे के सारे मैचेस, कब और कहा और कोसी स्टेडिया में खेला जाएगा, और क्या आटेम स्टार्ट होगा, दोस्व परी डीटेल मैं बात करेंगे इस वीडियो में, शुरू से लेके लासक परी वीडियो देखते रहे, दोस्व वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आ लेवन वर्सेस एशिया लेवन के बीच टोटल दो टी ट्वेंट इटरनाशनल मैचेस की सीरीज खेली जाएगी, 18 मार्च 2020 से लेकर 21 मार्च 2020 तक, जोकि एशिया लेवन वर्सेस वर्लेवन की सीरीज बंगलादेश होस्ट करेगा, यानि बंगलादेश में खेला जाएगा एशिया लेवन वर्सेस वर्लेवन के सारे मैचेस, दोसो गर हम बात करें एशिया लेवन और वर्लेवन में कौन से टीम्स पार्टिस्पेट करेंगे, तो दोसो एशिया लेवन में इंडिया, पाकिस्तान, स्रीलंका, बंगलादेश और अफगानिस्तान के प्लियर्स पार् और न्यूजलैंड के प्लियर्स पाटिस्पेट करेंगे और ये 5 टीम्स के बेस्ट प्लियर्स वर्ल्ड लेवन की प्लेइंग लेवन में खेलते वे नजर आएंगे दोस्च लिए बात कर लेते हैं वर्ल्स बिगजस टीटवन्ड लेवन के ओफिशल शेडियूल के बारे में जोकि एशिया लेवन वर्ल्ड लेवन के बीच टोटल दो टीटवन्ड इटरनाशनल मैच इसकी सीरीज खेली जाएगी इसका फ़र्स टीटवन्ड इटरनाशनल मैच 18 मार्च 2020 को मीरपूर के शेरे बंगला नैशनल क्रिकट शेडियूम में खेला जाएगा फिर सेकेंड टीटवन्ड इटरनाशनल मैच 21 मार्च 2020 को मीरपूर के शेरे बंगला नैशनल क्रिकट शेडियूम में खेला जाएगा दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं वर्ल्ड्स बिगस टी टॉटी सिरीज के लिए एशिया लेवन के प्रेडिक्टड प्लेंग लेवन वर्ल्ड लेवन के खिलाफ जो की नमबर एक पराते रोई शर्मा जो की टीम इंडिया के भैतरीन जबर्दस वेल एक्सपिरियंस बलेबास है दो पराते बाबर आजम जो की पाकिस्तान के जबर्दस वेल एक्सपिरियंस बलेबास है नमब तीन पराते विराट कोली जो के टीम इंडिया के भैतरीन बलेबास है बर चार पराते शकेबल हसन जो की बंगलादेश के भैतरीन और रॉंडर है जो की बलेबाजी और गेनबाजी वहती शांदार करते हैं बर पांच पर दो नाम आरें पहला नाम मुश्पीक और रहीम दूसरा नाम MS धोनी जो के MS धोनी के ज्यादा चैंसस है नमब छे पराते हादिक पांडिया जो की टीम इंडिया के भैतरीन और रॉंडर है जो की बलेबाजी और गेनबाजी वहती शांदार करते हैं बर साथ पराते महम्मद नबी जो की अफगानिस्तान के जबर्दस वेल एक्स्पिरियंस वाल डॉंडर है जो की बलेबाजी और गेनबाजी वहती शांदार करते हैं राग परा ते राशित खान जो कि अफगानिस्तान के जबर्दस वेल एक्सपिरियंस पिनर है नुपरा ते मुहमद आमेर जो कि पाकिस्तान के जबर्दस वेल एक्सपिरियंस तेज गेंबास है दसपरा ते जस्परीद बुम्रा जो कि टीम इंड़ा के भैतरीन तेज गेनबास है ग्यारा परा ते लसित मलिंगा जो कि स्री लंका के जबरदस वेल एक्सपीरियंस तेज गेनबास है दोस्तों फ्लाल इस वीडियो में तेगर आपको मारा वीडियो चलगा तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करका बेल आइकाउन ज़रू प्रेस करें